नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे छत्तीसगढ़ Pre B.Ed प्रवेश परीक्षा 2023 में पूछे गए सामान्य ज्ञान, सामान्य हिंदी और सामान्य अंग्रेजी के प्रश्नों के बारे में। सामान्य ज्ञान से पूछा गया प्रश्न है, संविधान के अनुच्छेद 12 में परिभाषित राज्य शब्द में क्या सम्मिलित है? पहला में लिखा है भारत सरकार और संसद, तो ये सम्मिलित है। दूसरा में लिखा है राज्य सरकार और राज्य विधानमंडल, ये भी सम्मिलित है। तीसरा में लिखा है सभी स्थानीय और अन्य प्राधिकारी, तो ये भी सम्मिलित है। और चौथा में लिखा है सभी न्यायपालिकाएं, तो ये सम्मिलित नहीं है। इस तरह से इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, 1 2 3, ये तीनों ही सम्मिलित है। अगला प्रश्न है, भारत के महान्यायवादी के विषय में सही क्या है? पहला में लिखा है वह लोकसभा में बोल सकता है, ये सही है। दूसरा में लिखा है वह राज्यसभा में बोल सकता है, ये भी सही है। तीसरा में लिखा है वह संसद के संयुक्त सत्र में बोल सकता है, ये भी सही है। चौथा में लिखा है वह संसद की किसी भी समिति में बोल सकता है, तो ये भी सही है। इस तरह से इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, 1 2 3 और 4, ये चारों ही सही है। शिक्षा नीति 2020 के नवीन पाठ्यक्रम संरचना 5+3+3+4 के अनुसार मूलभूत चरण में कौन-कौन सी कक्षाएं आती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, आंगनबाड़ी, पूर्व प्राथमिक विद्यालय, बाल वाटिका और द्विवर्षीय कक्षा पहली और दूसरी। अगला प्रश्न है, एक अर्थव्यवस्था में यदि अर्थव्यवस्था के कुल उत्पादन में उसके प्राथमिक क्षेत्र का हिस्सा 50% या उससे अधिक है तो उसे कहा जाता है। ऑप्शन है औद्योगिक अर्थव्यवस्था, सेवा अर्थव्यवस्था, कृषि अर्थव्यवस्था या नियंत्रित अर्थव्यवस्था। तो प्रश्न लिखा देखिए यहाँ पर उत्पादन उसके प्राथमिक क्षेत्र का हिस्सा 50% या उससे अधिक, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कृषि अर्थव्यवस्था। एन प्रोटीन का संबंध किससे पाया गया है? ऑप्शन है कोरोना वायरस, मानव प्रतिरक्षा प्रणाली, पौधे पोषक तत्व या कुपोषण। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, कोरोना वायरस। कौन सा भारतीय जन आंदोलन महात्मा गांधी के प्रसिद्ध दांडी मार्च के साथ शुरू हुआ था? ऑप्शन है खिलाफत आंदोलन, असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन या भारत छोड़ो आंदोलन। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, सविनय अवज्ञा आंदोलन। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत 12 मार्च 1930 से 6 अप्रैल 1930 तक चला था। इसे नमक सत्याग्रह के रूप में भी जाना जाता है। यह नमक पर ब्रिटिशों के एकाधिकार के खिलाफ शुरू हुआ अहिंसा के विरोध प्रदर्शन आंदोलन था। इसमें महात्मा गांधी और उनके समर्थकों ने समुद्री जल से नमक बनाकर ब्रिटिश कानून को तोड़ा था। अगला प्रश्न है, किस आयोग ने उल्लेख किया कि कार्य अनुभव विद्यालयीन पाठ्यक्रम का अनिवार्य हिस्सा होना चाहिए? तो इस प्रश्न का सही आंसर है ऑप्शन ए, राष्ट्रीय शिक्षा आयोग उन्नीस सौ चौंसठ से उन्नीस सौ छियासठ।
राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 ने अनुशंसा की है कि विद्यार्थियों के लिए खेल आधारित स्कूल तैयारी मॉड्यूल बनाया जाएगा। किस कक्षा के लिए यह मॉड्यूल तैयार किया जाएगा? ऑप्शन है कक्षा छः, कक्षा आठ, कक्षा तीन या कक्षा तीन। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी कक्षा एक के लिए। इसरो ने वर्ष 2022 के अपने पहले प्रक्षेपण में किस पृथ्वी अवलोकन उपग्रह को सफलतापूर्वक लॉन्च किया? ऑप्शन है E O S four, E O S two, E O S three या ई ओ एस फाइव। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए ई ओ एस फाइव। यहाँ ई ओ एस का फुल फॉर्म होता है अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में दिल्ली में विद्रोही सेना का मुख्य सेनापति कौन था? ऑप्शन है अजीमुल्ला खां, नजीब खां, करीम खां या बख्त खां। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी बख्त खां। निम्नलिखित में से कौन समानांतर फसल का उदाहरण है? ऑप्शन है गेहूं प्लस सरसों, कपास प्लस गेहूं, ज्वार प्लस आलू या आलू प्लस चावल धान। तो दिए गए ऑप्शन में समानांतर फसल का उदाहरण है ऑप्शन ए गेहूं प्लस सरसों। निम्नलिखित में से किन नेताओं ने ताशकंद समझौते पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शन है वल्लभ भाई पटेल एवं जिन्ना, जवाहरलाल नेहरू एवं अयूब खां, लाल बहादुर शास्त्री एवं अयूब खां या जवाहरलाल नेहरू एवं जिन्ना। तो दिए गए ऑप्शन में ताशकंद समझौते में पर हस्ताक्षर किए, इसका सही आंसर है ऑप्शन सी लाल बहादुर शास्त्री एवं अयूब खां द्वारा। आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 ने वित्त वर्ष तेईस, दो हज़ार बाईस तेईस में भारत की जीडीपी में कितनी वृद्धि का अनुमान लगाया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए आठ से आठ दशमलव पाँच प्रतिशत। मिट्टी का लाल रंग निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? ऑप्शन है एल्यूमिनियम यौगिक, लौह यौगिक, पारा यौगिक या मिट्टी। तो मिट्टी का लाल रंग होने का कारण है ऑप्शन बी लौह यौगिक, आयरन कंपाउंड के कारण। गिनी गुणांक या गिनी अनुपात को अर्थव्यवस्था में निम्नलिखित में से किस माप से जोड़ा जा सकता है? ऑप्शन है मुद्रास्फीति की दर, गरीबी सूचकांक, आय असमानता या व्यक्तिगत आय। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी आय असमानता। गिनी गुणांक या गिनी अनुपात को अर्थव्यवस्था में आय असमानता के माप से जोड़ा जा सकता है। अगला प्रश्न है, यदि उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर रहा हो और राज्यसभा में उपसभापति का पद रिक्त हो तो राज्यसभा की बैठकों की अध्यक्षता कौन करेगा? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त एक सदस्य। यदि उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर रहा हो और राज्यसभा में उपसभापति का पद रिक्त हो तो राज्यसभा की बैठकों की अध्यक्षता राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त एक सदस्य करेगा।
इनमें से किसका संबंध यशपाल कमेटी रिपोर्ट उन्नीस सौ तिरानवे से है? ऑप्शन है प्रसारण के द्वारा सीखना, बिना बोझ के सीखना, शिक्षा में सूचना और संचार तकनीक या सूच के द्वारा सीखना। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, बिना बोझ के सीखना, लर्निंग विदाउट बर्डन। निम्नलिखित में से ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड का संबंध किससे है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, विद्यालयों में मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराने से। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड का संबंध है विद्यालयों में मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराने से। अगला प्रश्न है, रिकॉर्ड तिरपन दशमलव दो डिग्री सेल्सियस के साथ कौन सा शहर पृथ्वी पर सबसे गर्म स्थान रहा है? ऑप्शन है चेन्नई, दुबई, कुवैत या दिल्ली। इसका सही आंसर ऑप्शन सी, कुवैत। निम्नलिखित में से कौन भारत की सबसे लंबी नदी है? ऑप्शन है गोदावरी, ब्रह्मपुत्र, सिंधु या गंगा। तो दिए गए ऑप्शन में इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, गंगा। गंगा भारत की सबसे लंबी नदी है। सामान्य हिंदी से पूछा गया प्रश्न है, ईश्वर करे सब स्वस्थ रहें, कौन सा वाक्य है? ऑप्शन है संकेतवाचक, इच्छावाचक, प्रश्नवाचक या संदेहवाचक। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, इच्छावाचक। ईश्वर करे सब स्वस्थ रहे, यह इच्छावाचक वाक्य है। संज्ञा के जिस रूप से वस्तु की जाति का बोध होता है उसे कहते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा जातिवाचक संज्ञा। संज्ञा के जिस रूप से वस्तु की जाति का बोध होता है उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया गया है, इसलिए इस प्रश्न को व्यापम के फाइनल आंसर में विलोपित किया गया है। अगला प्रश्न है, कौन सा स्त्रीलिंग शब्द है? ऑप्शन है तिल, आहार, भील या छाछ। तो दिए गए ऑप्शन में स्त्रीलिंग शब्द है वह है ऑप्शन डी, छाछ। स्वरों के निश्चित चिन्हों को कहते हैं, ऑप्शन है मात्रा, विराम, अनुस्वार या चंद्रबिंदु। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, मात्रा। स्वरों के निश्चित चिन्हों को कहते हैं मात्रा। लोटा शब्द है, ऑप्शन है तत्सम, तद्भव, विदेशी या देशज। सही आंसर है ऑप्शन डी, देशज। लोटा देशज शब्द है। गंगा नहाना का अर्थ है, ऑप्शन है सत्य बोलने के लिए तैयार होना, पवित्र होना, कार्य पूरा करके निश्चिंत होना या गंगा की आराधना करना। तो गंगा नहाना का अर्थ है ऑप्शन सी, कार्य पूरा करके निश्चिंत होना। आजीवन कौन सा समास है? ऑप्शन है कर्मधारय समास, द्विगु समास, अव्ययी भाव समास या बहुव्रीहि समास। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, अव्ययी भाव समास। आजीवन का समास विग्रह होगा जीवन भर और यह एक अव्ययी भाव समास का उदाहरण है। अगला प्रश्न है, भाषा के शुद्ध रूप का ज्ञान किससे होता है? ऑप्शन है लिपि, लिखित भाषा, व्याकरण या पठन।
इसका सही आंसर है ऑप्शन सी व्याकरण। भाषा के शुद्ध रूप का ज्ञान व्याकरण से होता है। जो इंद्रियों द्वारा जाना ना जा सके के लिए एक शब्द क्या है? ऑप्शन है अछूता, अगोचर, अज्ञात या अग्रणी। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी अगोचर। जो इंद्रियों द्वारा जाना ना जा सके के लिए एक शब्द है अगोचर। अशुद्ध शब्द को पहचानिए। ऑप्शन है भावुकता, सूची, उज्जवल या साहित्यिक। तो दिए गए ऑप्शन में अशुद्ध लिखा है वो है ऑप्शन सी उज्जवल। यहाँ पर अधजा होता, बाकी तीनों ही भावुकता, सूची और साहित्यिक, ये तीनों ही सही लिखा है। सामान्य अंग्रेजी से पूछा गया प्रश्न है, रीड द फॉलोइंग पैसेज। तो इस वाले पैसेज को आप वीडियो पॉज करके पढ़ लीजिएगा। Now answer question numbers from 91 to 93 based on the above passage. Passage का क्वेश्चन है, what effect did the steep current have upon the gang. तो इसका सही आंसर है option D both B and C. It tripped their legs from under them और it greatly increased the fun. Next question है, in the given passage the word bar appears thrice, what is the meaning of it. तो इसका सही आंसर है option B a submerged or partly submerged bank as of sand along a shore or in a river often obstructing navigation. Read the line, they were perfectly round white things, a trifle smaller than an English walnut. This line describes the, इसका सही आंसर है option C the turtle eggs. Given is a statement, Rajesh is opening a new pizza shop next week. In light of the given statement, read the following arguments. पहला में लिखा है इट इंडिकेट्स प्रेजेंट टाइम और दूसरा में लिखा है it indicates futurity. Now choose the correct option. तो इसका सही आंसर हो जाएगा option B only argument two is correct, it indicates futurity. Punctuate the given sentence, what a great shot. तो इसका सही आंसर है option B what a great shot, उसके बाद ये पंक्चुएशन मार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन है, there are some definite stages to writing an argumentative essay. Here are some of them, but they are not in the proper order. तो इस तरह से सेंटेंस दिया है वो प्रॉपर ऑर्डर में नहीं है, तो इसे प्रॉपर ऑर्डर में जमाएंगे तो पहला में हो जाएगा ये वाला introduction of the argumentative text, उसके बाद हो जाएगा डेवलपिंग अ पर्सपेक्टिव, उसके बाद हो जाएगा ये राइटिंग द फर्स्ट ड्राफ्ट, उसके बाद होगा पीयर फीडबैक एंड एडिटिंग, उसके बाद ये वाला हो जाएगा फाइनल ड्राफ्ट। तो इस तरह से हो जाएगा सेंटेंस।
Introduction of the argumentative text, developing a perspective, writing the first draft, peer feedback and editing final draft. इस तरह से इसका सही आंसर हो जाएगा option D. Give the one word for the following expression. An official written record of what is discussed or decided at a formal meeting. तो इसके लिए वन वर्ड हो जाएगा option D, minutes. While writing a paragraph we keep cohesion and coherence in mind. तो इसका सही आंसर है option C, both A and B. Cohesion is the sense connection, coherence is the logical connection. Read the following statement from a notarized rent agreement. The tenant shall pay the rent in advance. Here the word shall expresses. तो इसका सही आंसर हो जाएगा option C, legal binding. Which of the following is not a member of word family wit? Option है विटी, विटनेस, आउटविट या विटिसिज्म। इसका सही आंसर है option B, witness. Thanks for watching. जय हिंद।